ऐसे शुरू करेंगे जहां भाग दो में हमने छोडा था सवाल यह है कि क्या गरीज जी गैलवे डिस्टिबिटर बन कर गुपता इंड्संस की तरह एक होलसेलर जैसा बड़ा बिद्नस खड़ा कर सकते हैं क्या गरिष जी गेलवेडिस्टिब्ीटर बनकर अपना एक लाध रपय महीने कमाने का खाब पूरा कर सकते हैं? तो उत्तर हैं बिलकुल पूरा कर सकते हैं अब अगला सवाल यह है कि गरिष जी को बैत 5 ओर गेलवेडिस्टिब्ऋटर करना क्या पड़ेगा? Galway Distributor बनने के बाद गरीश और संगीता को सबसे पहले Glaze के सारी ट्रेनिंग करने करम अटेंड करने चाहिए Glaze कंपनी कहीं तरह के ट्रेनिंग प्रोग्राम चलाती है जैसे कि Distributor Orientation Program इस प्रोग्राम को अटेंड करने पर गरीश और संगीता को वो कंपनी के बारे में विस्तार से जानकारी मिलेगी जैसे कि Galway Business Plan इसमें कंपनी के Music gives Central Plan के बारे में जानकारी मिलेगी Galway Product Training इसमें कंपनी के जितने भी प्रोड़क्ट है उन सब के बारे में विस्तार से जानکारी मिलेगी चाहे वो फिर health and nutrition product है, home care product है, personal care है, या फिर कृषी से संबंदित product है इसके अलाव है business training, business training program में कहीं तरह कि training program है जैसे कि power shop training, list कैसे बनाते हैं, approach कैसे करते हैं, closing कैसे करते हैं, follow-up कैसे करते हैं, plan कैसे देना है और business presentation कैसे दी जाती है business presentation में भी तीन तरह की business presentation होती है one-to-one house business presentation, mega business presentation, how to run powerhouse इसके अलावा company e-tools training भी provide करती है यानि कि company की website की training company के पास तीन mobile app है business app, training app और galway cart app तीनों की training, customer care training यानि कि आपको company के customer care department से किस परकार की facilities मिलती है तो इस तरह से company कहीं तरह के training कारिकरम चलाती है घरीश और संगीता को company, business और product पर 100% भरोसा आए इसके लिए उन्हें सभी training program अटेंड करने चाहिए business में सफलता के लिए सबसे पहले अगर कुछ चाहिए तो है business में आपका भरोसा जब business में भरोसा आएगा तभी घरीश और संगीता इस business को पूरे commitment के साथ और पूरी seriousness के साथ करेंगे और तभी सफलता सुनश्चित होगी training लेने के बाद आप घरीश और संगीता को क्या करना है ट्रेनिंग लेने के बाद गरीश और संगीता को गैल विद्नस का ये काम अपने घर से शुरू कर आए अपने घर पर ही एक छोटी सी टेबल शॉप खूलने है इसके लिए गरीश और संगीता अपने घर में जिस कमरे में गेस्ट को बिठाते हैं वहां किसी कॉर्णर में एक छोटा सा टेबल लगाए और इस टेबल पर एक साफ कपड़ा डाले और इसके उपर एक टेपर बोर्ड लगाए जिस पर लिखें गैलवे ड्रीम कॉर्णर क्यों लिखें गैलवे ड्रीम कॉर्णर तो आप इसे जरूर रख लीजेगा, नहीं पसंद आए, तो ये कोई business training का part नहीं है, ये purely purely मेरी personal opinion है, मेरा ये मानना है कि हम जब कोई बहुत बड़ा काम शुरू करते हैं, ऐसा काम जिसमें हमारे सारे सपने पूरे करने की ताकत है, उसमें हमें अपने इश्वर को अपने सा रख कर काम करना चाहिए, आप किसी भी धर्म से हों, चाहे आप हिंदु हों, मुसल्मान हों, सिख हों, इसाई हों, या किसी भी इश्वर की पूजा करते हों, आपको उसका अशिरवाद लेकर काम शुरू करना चाहिए, मैं अगर अपनी बात करूँ, तो मैं खुद माता व मेरे माताजी से प्रात्ना की, हे मा, आप मुझे सत्बुद्धी देना, कि मुझसे कोई गलत काम ना हो, और मैं हमेशा आपकी आज्या में रहूं, आपका सेवक बन के रहूं, मैं पूरी सच्चाई और इमानदारी से मेनत करूं, मेरा कस्टमर हमेशा मुझसे संतुष्ट रह और मुझे दुआएं दे, मेरे घर में जो कमाई आए, वो नेक कमाई आए, कोई गलत पैसा या बद्दुआ वाला पैसा मेरे घर ना आए, मुझे सफलता की रहा दिखाना मा, मेरी अंतरात्मा में बैठ कर, मुझसे सही फैसले करवाना, क्योंकि मैं आपकी आज्या में हू इस प्रात्मा के साथ, आज से 21 साल पहले दोस्तों मैंने ये काम शुरू किया था, और उसके बाद मैंने पीछे मुड़ कर कभी नहीं देखा, मेरी हमेशा से दो अपलाइन रही, एक जो मेरी भोतिक अपलाइन है, और एक माता जी, जब भी मैं कोई कारे करने में फोड़ा इसा कन्फ्यूज हो जाता हूं, या मुझे समझ नहीं आता कि मुझे क्या फैसला लेना चाहिए, तो उस समय मैं एक सिक्टे को अपने और माता जी के बीच में माध्यम बना लेता हूं, और माता जी से अग्या लेता हूं, और जो भी उनका आदेश आता है, मैं उसका पालन करता हूं, यकीन मानी दोस्तों, आज तक कोई भी ऐसा आदेश नहीं आया, जिस पर मुझे पश्टावा हुआ, ये काम आप पर्चे डाल कर भी कर सकते हैं, मैं फिर से कहना चाहता हूं दोस्तों, ये मेरी सिर्फ परसनल राय है, मैं ऐसा करता हूं, ये ट्रेनिंग का हिस् से पर ध्यान दे सकते हैं, गैलवे ड्रीम कॉंडर आपकी छोटी सी गैलवे प्रोड़क्त की टेबल शॉप है, जहां आप बहुत थोड़े से गैलवे प्रोड़क्त के स्टॉक से अपना बिदनाश शुरू कर सकते हैं, गैलवे ड्रीम कॉंडर की इस टेबल पर आपको क् अगर आप भगवान में विश्वास रखते हैं तो जिस भी इश्वरिय शक्ती में आप विश्वास रखते हैं उसकी तस्वीर या चिन्द सबसे पहले इस टेबल पर स्थापित करें और उनका अशिरवाद लें उसके बाद इस टेबल पर गैलवे प्रोडक्त का डिस्प्ले लगाएं एक स्टॉक रिजिस्टर रखें एक गल्ला या गुल्लक रखें और एक पैपर रखें यह आपकी छोटी सी रिडेल शॉप त्यार हो गई हमने एक छोटी सी प्यारी सी दुकान अपने घर पे खोल ली है जिसका नाम है गयलवे ड्रीम कॉर्लर अब अगला सवाल ह कि हमें इस दुकान पर कितना स्टॉक रखना चाहिए गयलवे बिद्नस की ये खूबी है कि आप थोड़े से स्टॉक से भी इस बिद्नस को शुरू कर सकते हैं प्रोड़क का बहुत ज्यादा स्टॉक आपको नहीं करीदना है आप सिरफ 10-12,000 रुपे के स्टॉक से भी एक लाक रवे महिना कमाएंगे चलिए इस प्रश्न का उत्तर ढूंते हैं इस दुकान को गरीश जी और उनकी पत्नी मिलकर चलाएंगे गरीश जी को अपनी नोकरी छोड़ने की जूरत नहीं है गरीश और संगीता को सिरफ एक वादा करना है कि वो दो से तीन घंटे रोज इस बिदनस को पूरे कमिटमेंट के साथ देंगे अगर गरीश और संगीता सिरफ तीन साल तक कमिटेड होकर मन लगाकर मेनत करेंगे तो ये गैलवे ड्रीम कॉर्णर उनके सारे सपने पूरे करने की ताकत रगता है देखते हैं कैसे मुम्किन है सबसे पहले हमें गैलवे कॉर्णर को हम अपनी पावर शॉप कहेंगे क्या हम अपने गैलवे ड्रीम कॉर्णर से हर महीने 10,000 पे के प्रोड़क बेच सकते हैं तो उत्तर हैं बिल्कुल बेच सकते हैं अगला सवाल उसके लिए हमें करना क्या होगा क्या गरीश ची और संगीता को घर गर जाके प्रो कि हमारी दुकान का पहला कस्टमर कोन होगा हमारी दुकान का पहला कस्टमर हम खुद होंगे सबसे पहले हमें अपनी शौप बदलनी है अगर हमारे घर में इस्तमाल होने वाला कोई भी प्रोडक्ट गैलवे के पास है तो आज से हमें सिर्फ गैलवे प्रोडक्ट का 100% यूजर बनना है आप देखेंगे कि हर महीने लगब तीन हजार रुपे के प्रोडक्ट हम बजार से खरीद कर लाते हैं और वो सारे प्रोडक्ट गैलवे स्टोर पर उपलब्ध हैं अगर आप उमीद करते हैं कि आपके दोस्त रिष्टेदार आपके पडोसी अपनी पुरानी शौप बदल कर आपके गैलवे ड्रीम कॉर्णर से प्रोडक्ट खरीदें तो सबसे पहले ये काम हमें खुद करना ये खुद तो प्रोडक्ट यूज करता नहीं है हमको बोल रहा है चौप चेंज करने को तो हमारी दुकान का सबसे पहला कस्टमर कोन होगा हम खुद और हमारा लक्षे होना चाहिए कि कम से कम 3,000 रुपे के प्रोडक्ट हम अपनी गैलवे शौप से खरीदेंगे तो बाकी अपन की साथ हजार उपे के लक्षे के लिए हमें क्या करना पड़ेगा दोस्तों हम सब लोक यहां बिदनस करने के लिए हैं और जैसा कि आपको बताया गया था कि हम सब को कम से कम 100 लोगों की लिस्ट बनाने हैं और इस list को लेकर जब हम अपनी applym के साथ बैठेंगे तो वो इसमें से लगब 20 लोगों के नाम छाटेंगे इन 20 लोगों को आप एक एक करके अपनी applym से मिलवाएंगे और वो इनको business presentation देगे जब 20 लोगों को हम business presentation देते हैं तो क्या 20 के 20 लोग business करना चाहेंगे नहीं हमारे आउसतन अगर 20 guest business presentation देखते हैं तो सिरफ 50 प्रतिशत लोग यानि कि 10 लोग business करने में उस सहा दिखाते हैं और बाकी 10 लोग business नहीं करना चाहते हैं बाकी 10 लोग आपके customer बनकर या user distributor बनकर आपके galway dream corner के permanent गहाग बन सकते हैं business presentation में जब आप उन्हें product demo देते हैं और product use करके दिखाते हैं तो वैं galway product की quality से impress होते हैं और आपके product पो एक मौका जरूर देंगे उसके बाद product की quality और आपकी customer service उन्हें आपके galway dream corner का permanent गहाग बना देगा अगर ये 10 लोग हर महीने सिरफ 1000 रुपे की भी product खरी देंगे तो आपका लक्षे पूरा हो जाएगा यानि कि मात्र 10 customer को product supply करके आप अपने 10,000 रुपे महीने के लक्षे को पूरा कर सकते हैं और याद रखिए आपको ये काम महीने के पहले 7 दिनों में पूरा करना है यानि कि महीने के पहले 7 दिन में आपको अपने इन customer से product के orders भी लेने हैं और इने product supply भी करने हैं ऐसा मैं क्यों कह रहा हूँ ये मैं आपको बाद में बताँगा आप मुझे सोच के बताईए कि क्या 10,000 रुपे का लक्षे मुश्किल है क्या आपके Galway Dream Corner को power shop में convert करना मुश्किल है मैं जानता हूँ कि power shop की सफलता को लेकर आपकी कुछ शंकाएं हो सकती हैं तो चलिए मैं आपको पताता हूँ कि एक Galway Dream Corner को एक सफल power shop बनाने के लिए हमें क्या करना होगा अगर आप Galway Dream Corner को एक सफल power shop यानि कि एक ऐसी shop जो हर महिने कम से कम 10,000 रुपे का बिद्नस करती हो बनाने के लिए आपको क्या करना होगा इसके लिए आपको तीन काम करने होगे पहला काम है आपको Galway product के सारे training कारिकरम अटेंड करने होगे दूसरा आपको Galway product का 100% यूजर बनना होगा और तीसरा आपको power shop ट्रेनिंग कारिकरम अटेंड करना होगा अगर आप ये तीन काम कर लेंगे तो आपका Galway Dream Corner 10,000 का नहीं बलकि 1,000,000 रुपे महिने तक का बिद्नस कर सकता है चलिए मैं आपको विस्तार से इन तीनों के बारे में बताता हूँ इस सेशन के बाद सबसे पहला काम आप ये कीजिए कि आप Galway product के सारे training कारिकरम अटेंड करिए जब आप product की training लेंगे आपको हर product से संबंदित 10 सवालों के जवाब पता होने चाहिए ये 10 सवाल क्या है मैं आपको बताता हूँ पहला सवाल product का नाम क्या है और वो किस लिए है दूसरा सवाल इस product के मुखे तत्व क्या है और वो क्या करते हैं तीसरा सवाल इस product की खूबियां क्या हैं और इसे इस्तमाल करने के बाद किस तरह के फाइदे होते हैं चोथा सवाल प्रोडक्ट, competitor के product से किस तरह से बहतर है उसकी quality कैसी है और उसकी कीमत कैसी है पाचवा सवाल प्रोडक्ट को परियोग करने की विदी क्या है छटा सवाल कितना पैसा खच करना उस प्रोड़क्ट से होने वाले फाइदे के आगे सही है। साथमा सवाल इस प्रोड़क्ट के टार्गेट कस्टमर कौन है यानि कि ये प्रोड़क्ट किस तरह की कस्टमर की जुरूत है। आठ्वा सवाल, आपकी लिस्ट में इस प्रोड़क के टार्गेट कस्टमर कौन-कौन हैं, उनके नाम लिखें। नुवा सवाल, क्या आपने या आपके किसी जानने वाले ने यह प्रोड़क खुद इस्तमाल किया है? अगर किया है, तो उनसे पूछ कर इस प्रोड़क के बारे में उनके अनुभव लिखें। और दस्वा सवाल, अगर प्रोड़क का डेमो उपलब्ध है, तो उसका डेमो कैसे दिया जाता है? सीखें। प्रोड़क की ट्रेणिंग और उस प्रोड़क के खुद के अनुभव आपके आत्मिश्वास को सात्वे आसमान पर पहुचा देंगे दोस्तों इसलिए जो पहला काम आपको करना है वो यह है कि आपको Galway product के सभी training program attend करने हैं दूसरा काम जो आपको करना है वो है product का 100% user बनना है जब आपने product की training ले ली है ट्रेनिंग के बाद product के feature जान ली है और जब आप उन product को खुद use करते हैं तो आप उन खूबियों को और उनसे मिलने वाले फायदों को खुद अनुभव करेंगे जब आप gather product की quality और फायदों से 100% satisfied होंगे तो क्या होगा ऐसी स्तिती में हम क्या करते हैं हम दिल से इमानदारी से पुरी सचाई से इन product के brand ambassador बन जाते हैं हम खुद जा जाकर अपने दोस्तों को रिष्टेदारों को इन product को खरीदने की सला देते हैं हम इन product की personal guarantee तक ले लेते हैं तो कि यात्मिश्वास हमें अनभव से आया है तब आप किसी को product बेचते नहीं हैं तब आप salesman नहीं होते हैं आप बस product से संबंदित अपने सचे अनभव उनसे share करते हैं product तो अपने आप दिख जाता है क्या आपने पहले कभी ऐसा किया हैं दोस्तों आपने thousand बार ऐसा पहले किया है सोचके देखें जब आप कोई अच्छी movie देख कर आते हैं तो आप क्या करते हैं सोच के देखिए अगर आप किसी चाट की दुकान पर गुलगपे खा कर आते और वो आपको बहुत पसंद आते हैं तो आप क्या करते हैं ? अगर आपको कोई डाक्टर बहुत पसंद आया है तो आप क्या करते हैं ? आप इन सब के brand ambassador बन जाते हैं, और आप जिस जिस को जानते हैं, जिस जिस से प्यार करते हैं, उन्हें जा जा कर इनके बारे में बताते हैं, आप इने recommend करते हैं, आप उनसे अपने अनभव शेर करते हैं, और जाने और अनजाने में आप उनकी दुकान चलाते हैं, बस यही का अब आपको अपने गैलवे ड्रीम कॉर्णर के लिए करना है, अपने प्रोड़क का अनुभव करना है, अपने प्रोड़क का ब्रैंड अम्बेस्टर बनना है, निश्कर्ष क्या है, निश्कर्ष ये है कि ट्रेनिंग लेने के बाद आप अपने प्रोड़क के 100% यूजर बन प्रोडक्त अपने आप बिग जाएगा अब मैं तीसरे काम पर आता हूं तीसरा काम है पावर शॉप ट्रेनिंग यह बहुत अच्छा ट्रेनिंग कारेकरम है जिसमें आप सीखेंगे कि कैसे आप प्रोफेशनली एक रिटेल शॉप चला सकते हैं इस क्लास में आपको इन सवा प्रोडक्त का ओडर कैसे लें यह कैसे पता लगाएं कि कस्टमर और उसके परिवार को किस तरह के प्रोडक्त की जुरत है प्रोडक्त का ओडर साइज कैसे बढ़ाएं यानि एक ही कस्टमर को ज्यादा प्रोडक्त कैसे बेचें कस्टमर का रिकॉर्ड कैसे रखें कस्टमर की संख्या को लगातार कैसे बढ़ाना चाहिए कस्टमर को कंपनी के बाकी प्रोड़क्ट के बारे में कैसे एजुकेट करें ताकि वो प्रोड़क्ट भी वो खरीदे क्या करें कि कस्टमर को उधार मा देना पड़े कस्टमर की शिकायत और सुझाव कैसे डील करें कस्टमर के objection और rejection कैसे handle करें इस तरह के तमाम सवालों के जवाब आपको इस training कारेकरम में मिलेंगे यह बहुत ही शक्तिशाली training program है इसको करने के बाद आप एक professional retailer के रूप में स्थापित हो सकते हैं तो निश्कर्ष यह है training लेंगे तो आपके galway dream corner को power shop में बदलने से कोई नहीं रोख सकता 100% आपकी shop power shop में convert होगी अब आप सोचेंगे कि मैं power shop की सफलता पर इतना जोर क्यों दे रहा हूं एक power shop चला कर कितना business होगा मात्र 10,000 पर महीना और हमारा retail margin कितना है मुश्किल से 15% अगर मैं 10,000 को 15% से multiply करूँ तो हमारी gross income कितनी होई 15,000 रुपे महीना तो क्या हम 15,000 रुपे महीना कमाने के लिए यह shop चला रहे हैं हमारा खाब तो कम से कम 1,000,000 रुपे महीना कमाने का है बला वो यह power shop से कैसे आएगा ग्रीश जी की यह power shop एक linear income है जब तक हम linear से leverage income की तरफ नहीं जाएंगे तब तक ग्रीश जी बड़ा पैसा नहीं कमा सकते हैं अगर हम चाहते हैं कि ग्रीश जी leverage income करें तो उन्हें अपने business का विस्तार करना होगा यानि कि उन्हें अपनी power shop का विस्तार करना होगा बिना linear income के leverage income भी नहीं हो सकती यानि बिना खुद की power shop के वो power shop का विस्तार नहीं कर सकते इसलिए ये पहला कदम है खुद की एक सफल power shop दूसरा कदम होगा इस power shop का विस्तार यानि इस power shop का एक network खड़ा करना होगा गरीश जी को अपनी power shop का ठीक वैसे एक network बनाना होगा जैसे wholesaler गुपता एंड संस ने retailer का network बनाया था और distributor Mr. Popley ने wholesaler और retailer का network बनाया था जब ऐसा होगा तो गरीश भी leverage income पर shift हो जाएंगे और उसी में छुपा है लाख रुपए महीना कमाने का राज इससे पहले कि हम गरीश जी की power shop का विस्तार करें मैं आपको एक business model के बारे में बताता हूँ क्या आपने franchisee business model के बारे में सुना है क्या होता है franchisee business model franchisee business model दुनिया का सबसे काम्याब business model है और ये duplication के सिद्दान्त पर यानि की नकल के सिद्दान्त पर काम करता है इस सिद्दान्त के नुसार अगर आप किसी भी कारे परणाली या process को हूँ वहू copy करेंगे तो नतीजे एक जैसे आएंगे इसको मैं आपको एक उधारन से समझाता हूँ हम सबने नकल स्कूलों में ही सुना है मैं आपसे एक प्रशन पूशता हूँ एक स्कूल की क्लास में 50 बच्चे पढ़ते हैं कितने बच्चे ऐसे होते हैं जिनके 80% से ज़्यादा नंबर आते हैं अगर मैं कुछ स्कूलों के अपवाद को छोड़ दूँ तो ज़्यादा तर स्कूलों में ये संख्या 5 से 7 के बीच में होती है यानि कि 10 से 15% ही ऐसे बच्चे होते हैं जिनके 80% से ज़्यादा नंबर आते हैं और बाकी बच्चे इससे कम नंबर लेते हैं अगर मैं एक एक्स्पेरिमेंट करूँ अगर हम स्कूल में नकल को लीगल कर दें और सभी बच्चों को क्लास के सबसे होनहार बच्चे की कौपी से हूँ बहू नकल करने की छूट दे दें तब परिणाम क्या रहेंगे? तब परिणाम बिलकुल उल्टे होंगे क्लास के ज़्यादा तर बच्चों के नंबर 80% से ज़्यादा आएंगे कुछ बच्चों के अब भी नहीं आएंगे क्योंकि नकल करने के लिए भी अकल लगानी पड़ती है स्कूल में तो यह मुम्किन नहीं है लेकिन जब हमने नकल के इस सिद्दान को बिद्नस में अपलाई किया तो दुनिया का सबसे काम्याब और शांदार बिद्नस मॉडल त्यार हुआ जिसे हम फ्रेंचाईजी बिद्नस मॉडल कहते हैं मैं एक और उधारेंट से आपको समझाता हूँ मान लीजिए आपके शहर में 50 हलवाई की दुकाने हैं इन 50 में से कितने दुकाने आपके इसाब से होंगी जिने आप काम्याब कह सकते हैं जहां हमेशा भीड लगी रहती है और वो शहर में प्रसिद्ध हैं मुश्किल से 5-7 वही स्कूल वाला अनुपाद 10-15 यह अनुपाद लगबग हर वित्मस में हर शित्र में अपलाई होता है चाए आप वकीर उठा लें चाए आप डॉक्टर उठा लें चाए कपड़े की दुकान उठा लें तिराने की दुकान उठा लें हलवाई की दुकान उठा लें आप पाएंगे मुश्किल से 10-15% लोग होते हैं जो बहुत ज़्यादा कामयाब होते हैं बाकी तो सिरफ अपने जीवन के लिए संघर्ष कर रहे होते हैं आप थोड़ी देर के लिए सोचिए कि आपके शहर की सबसे परसिद और कामयाब हलवाई की दुकान कोन सी है उसका नाम सोचिए मान लेजिए उस दुकान का नाम है अशोका स्वीट कॉर्णर इस दुकान में दूर दूर से लोग मिठाई लेने आते हैं कई लोग तो दूसरे शहरों से भी मिठाई लेने आते हैं मेरा आपसे सवाल है अशोका स्वीट कॉर्णर पर इतने लोग मिठाई लेने क्यों आते हैं आंसर बहुत सिंपल है, उसकी मिठाई की क्वालिटी अच्छी है, कीमत अच्छी है, पैकिंग सही है, साफ सफाई है, उसका व्यवार बहुत अच्छा होगा, ओरिजिनल मिठाई होगी, और पचास साल पुरानी दुकान है, लोगों को उस पर भरोसा होगा, उसको काफी मुझे कहे, कि आप साथ वेले शहर में मेरे साइच की एक दुकान ले ले, मेरी जैसी फेटिंग करा ले, मैं आपको अपना नाम भी देता हूँ, सब कुछ मेरी दुकान का कॉपी कर ले, नकल कर ले, मैं आपको छे महीने तक अपनी दुकान में ट्रेनिंग दूँगा, मैं सब कुछ सिखाऊंगा, मिठाई कैसे बनानी है, क्या कीमत रखनी है, कौन सा समान यूज़ करना है, माल भी मैं आपको सप्लाई करूँगा, आप हूँ वहू मेरी दुकान की वहाँ पर कोपी खोल लो, और बदले में मुझे दो चीज़े देतो, नमबर एक, दस लाक दोनों मुझे से ले रहें, अब मेरा आप से पहला सवाल है, अगर मैं उनका ये प्रपोजल समिकार कर लो, और पडोस के शहर में, जहां पे अशोका स्वीट का बहुत नाम है, अशोका स्वीट के नाम से ही दुकान खोल लो, तो क्या वो दुकान चलेगी? उत्तर है, हंड परसेंट चलेगी, क्योंकि मैं वो सब कुछ दे रहा हूँ जो अशोका स्वीट पे मिलता है, नाम से लेके काम तक, दाम तक, क्वालिटी तक, आप जो दुकान अशोका स्वीट कॉर्णर के नाम से दूसरे शहर में खोलेंगे, वह अशोका स्वीट कॉर्णर की फ्रिंचा मॉडल कहते हैं, इस मॉडल में सफलता की संभावना बहुत ज़्यादा होती है, क्योंकि आपने एक सफल दुकान को हूब भू कॉपी किया है, मैं आपको अपनी बात सिद्ध करने के लिए विश्व परसिद्ध फ्रिंचाइजी मॉडल के कुछ उधारन देता हूँ, आप आपने मैकडोनल का नाम सुना है, मैकडोनल की शिरुवात 1937 में अमेरिका में एक फूड स्टेंड के रूप में हुई थी, 1950 में पहला सिटिंग रेस्टोरेंट मैकडोनल ने बनाया था, और 1953 में मैकडोनल ने अपनी पहली फ्रेंचाइजी दी थी, आज पूरे विश्व क एक सो सत्रा देशों में मैकडोनल की 37,000 से ज़्यादा फ्रेंचाइजी हैं दोस्तों, जहां से उसको रॉयल्टी आ रही है, पूरे विश्व में आपको किसी भी मैकडोनल में 100% डुप्लिकेशन दिखाई देगा, zero error डुप्लिकेशन, अगर आप मैकडोनल की किसी भी फ्र जैसा कलर, एक जैसी शोकेसिंग, और तो और उनके हर पड़क का टेस्ट एक जैसा मिलेगा, अगर आप मैकडोनल की फ्रेंचाइजी लेते हैं, तो भारी भरतम फीस के साथ आपको 12-18 महिने की ट्रेंग करनी पड़ती है, 100% शुद्ध डुप्लिकेशन में ट्रेंग का सब फ्रेंचाइजी मॉडल क्यों समझाया, दोस्तों मैंने आपको फ्रेंचाइजी मॉडल इसलिए समझाया, क्योंकि हमारा बिद्नस मॉडल भी लगभग फ्रेंचाइजी मॉडल जैसा ही है, हमारा बिद्नस मॉडल भी डुप्लिकेशन के सिद्धान पर काम करता है, अगर आ कोड़ूंगा यह में दरन्सलों की मास्टर कॉपी थी, उसके बाद में दरन काइसी दी इस मास्टर कॉपी की डुख। जंनी झांके नुख कम करता है। जब आप Galway Dream Corner खोलते हैं, तो हम आपसे कहते हैं कि उसे एक काम्याब Power Shop में बदलें, क्योंकि जो आपकी काम्याब Power Shop है, वो आपकी Master Copy बनेगी, जब आप अपनी इस Power Shop का Network बनाएंगे, जब आप अपनी Power Shop का विस्तार करेंगे, तो जितनी भी आगे Power Shop खुलेंगी, वो इस Master Copy की Duplicate Copy होंगी, तो जितनी ज़्यादा आपकी Power Shop काम्याब होगी, उतनी ज़्यादा आपकी Network की Power Shop काम्याब होंगी, इसलिए मैं Power Shop की काम्याबी पे इतना ज़्यादा जोड़ दे रहा था, याद रखें दोस्तों, हमारा Business Duplication का Business है, और हमारे Business में ये Word Duplication सबसे ताकतवर शब्द है, ये जगा-जगा और बार-बार इस्तमाल होने वाला शब्द है, आपको याद रखना है, हमारा Business क्या है, डुप्लिकेशन, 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 और डुप्लिकेशन, त एक फर्क है, अगर आप मैकडॉनल की फ्रेंचाइजी लेते हैं, तो आप एक काम्याब रेस्टोरेंट के मालिक तो बन सकते हैं, मगर आप मैकडॉनल के मालिक की तरह अपने रेस्टोरेंट की आगे फ्रेंचाइजी नहीं दे सकते हैं, यानि कि आप लेवरेज इंकम नहीं क करते हैं तो आप अपनी अप्लाइन की एक फ्रेंचाइजी होते हैं आप अपने अप्लाइन के बिद्नस को डुप्लिकेट करते हैं और साथ ही आपको भी ये पावर मिलती है कि आप भी अपनी एक काम्याब पावर शॉप बनाएं और उसके बार डुप्लिकेशन के सिद्धा को follow करते हुए अपनी franchisee आगे दें यानि हमारे business में आप franchisee लेते भी हैं और franchisee आगे देते भी हैं यानि हमारे model में आपको leverage income करने की opportunity मिलती है इस बात को उधारण के साथ समझते हैं आप सभी ने business presentation देकी जो भी आपको इस business में लेकर आया है वह आपका इस business में sponsor कियलाता है और वही आपकी upline भी है माल लीजिए कि गरीश को इस बिदनस में जनार्धन जी लेकर आए हैं तो जनार्धन गरीश जी की अपलाइन है जब गरीश जी गैलवे ड्रीम का उडर खोलेंगे तो एक तरह से जनार्धन जी की पावर शॉप की फ्रेंचाइजी खोलेंगे जनादन जी ने अपनी अप्लाइन से अपनी पावर शॉप को काम्याब बनाने के लिए जो कुछ भी सीखा था जो भी उनके प्राक्टिकल अनभव रहे वो सब कुछ गरीश जी को पूरे दिल से सिखाएंगे जनार्धन जी ग्रीश जी की पावर शॉप को काम्याब बनाने के लिए हर मुम्किन मदद करेंगे ग्रीश जी को काम्याब बनाने के लिए उनकी अपलाईं जनार्धन ने क्या काम किया उन्होंने गरीश का हाथ पकड़ कर सभी तरह के ट्रेनिंग प्रोग्राम करवाए उनका गैलवे ड्रीम कॉर्नर सेट करवाया उनकी लिस्ट बनवाई गरीश जी के साथ बैट कर विचार कर उस लिस्ट में से 20 नाम निकाले और गरीश जी को मोटिवेट किया कि अब एक-एक-दोदो करके इन 20 लोगों को मुझसे मिलाए ताकि मैं उन्हें बिदनस प्रेजटेशन दे सकूँ गरीश जी ने एक-एक-दोदो करके इन गैस्ट को अपने घर पर अमंतरिद किया जहां जाकर उनकी applying जनारदन ने उन्हें business presentation दी जो ये 20 guests business presentation देखने आये थे क्या सबके सब लोग business शुरू करेंगे उत्तरन नहीं जैसा कि मैंने पहले बताया था इस 20 में से लगबक 10 लोग ऐसे होते हैं जो business शुरू करने में रूची दिखाते हैं और वास्तव में उन में से 5 या 6 लोग होते हैं जो actually और seriously इस business को करते हैं गरिश तब तक अपने guests को introduce करेंगे जब तक उन्हें वो 6 लोग ना मिल जाएं जो उन्ही की तरह business करने में interested हैं यानि कि जो आपके और मेरे जैसे लोग हैं उन्हें हम अपनी power shop की franchise देंगे हम उन्हें duplication के सिदान्त को follow कराते हुए उन्हें वो सब कुछ सिखाएंगे जो हमारी apply ने हमें सिखाया था हम उन्हें काम्याब power shop बनाने के लिए वो सब कुछ सिखाएंगे जो सिखाना जरूरी है हमारा मकसद है कि हमें 6 काम्याब योग्य गैलवे distributor त्यार करने हैं जो 6 काम्याब power shop चलाएं हम इनका हाथ पकड़कर रोज शाम को इन्हें power house लेकर जाएंगे और तब तक सारी training करवाएंगे जब तक कि वो business को अच्छे से सीखना जाएं और खुद भी उन training program को लेना न सीख जाएं याद रखें दोस्तों आपकी power shop जितना अच्छा perform करेगी आपकी ये 6 franchise उतना अच्छा perform करेंगी क्योंकि हमारा business duplication का business है जो आप करेंगे आपकी down line हूब भू वही करेगी अब गरीश का अगला लक्षे क्या है गरीश का अगला लक्षे है कि उसको अपनी power shop की franchise का एक बहुत बड़ा network बनाना है तभी उसका एक लाख रुपे महीना कमाने का खाब पूरा होगा अब सवाल ये है कि उसके लिए उसे क्या करना पड़ेगा बहुत सिंपल है इसको इप्राक्टिकल उधारन से समझते हैं मान लेते हैं गरीश ने जनवरी में बैतोर गैलवे डिस्टिब्यूटर जोइन किया और फरवरी के end तक आते आते उन्होंने अपने 6 दोस्तों को sponsor किया और इन 6 लोगों ने उनके नीचे पावर शॉप खोली अब इन 6 लोगों ने गैलवे को क्यों जोइन किया बिद्नस करने के लिए यानि कि ये भी वो सब कुछ करेंगे जो गरिश ने किया ये भी लिस्ट बनाएंगे ये भी guest introduce करेंगे ये भी उन्हें business presentation दिखाएंगे और अपना network बढ़ाने की कोशिश करेंगे जैसा कि मैंने कहा था हमारा business duplication का business है मान लेते हैं March का अंत आते आते ये जो 6 लोग हैं एक-एक गैलवे distributor को sponsor कर देते हैं यानि इनके नीचे एक-एक power shop खुल जाती है क्या आप मुझे बता सकते हैं कि गरीश के नीचे March के end तक आते आते कितनी power shop खुल चुकी है वर्बरी में गरीश के नीचे कुल पुरानी power shop कितनी थी 6 उन 6 लोगों ने March में 6 नई power shop खुल वाई यानि March के end तक 6 पुरानी जमा 6 नई कुल कितनी वर्कशोप हो गई 12 वर्कशोप अब चलते हैं अप्रेल में गरीश के नीचे कुल कितने लोगों की टीम है गरीश के नीचे कुल 12 लोगों की टीम है इन 12 लोगों ने Galway business क्यों जोइन किया इन्होंने भी अपना business expand करने के लिए जोइन किया अगर मैं यह मानूँ कि हर व्यक्ति अप्रेल में सिरफ एक एक Galway distributor sponsor करता है यानिकी एक एक power shop खोलता है तो क्या आप मुझे बता सकते हैं कि अप्रेल में कुल कितनी power shop खूली 12 क्या आप मुझे बता सकते हैं कि अप्रेल में ग्रीश के नीचे कुल कितनी पावर शॉप का नेटवर्क बन गया, 12 पुरानी पावर शॉप और 12 नई पावर शॉप यानि की कुल 24 पावर शॉप अब आप पिछले तीन महीनों की पावर शॉप की संख्या देखें, फरवरी में कुल 6 पावर शॉप थी, मार्च में 12 हो गई और अप्रेल में 24 जिसका मतलब यह है कि आपकी टीम में अगर हर व्यक्ति, हर महीने एक व्यक्ति को स्पॉंसर करे यानि की एक पावर शॉप खोल तो हर महीने आपकी पावर शॉप की संख्या डबल हो जाएगी, मगर मैं इस ग्रोथ को प्राक्टिकल ग्रोथ नहीं मानता, अगर मैं एक बहुत कंजर्वेटिव अप्रोच लो, अगर मैं मानू, आपके नेट्वोक में शामिल होने वाले डिस्टिब्यूटर सिरफ 25 परस पाइस आट है, तो आठ लोग मिलसेस्टेटर डो लोग को ज्वाइन करांगए, और आपका तीम साइज बारह हैं तो बारह लोग मिलसेस्टर अप्रोच मैं लेकर चल रहा हूं, अगर हम अतनी फेश्वेटिव अप्रोच के साथ चलें, तो हम यह द देखना चाहते हैं, त कि 10,000 power shop का network बनाने में कितनी दिर लगेगी उसके लिए आप इस चार्ट को देखे मैंने इस चार्ट में first year, second year और third year तीन पार्ट बनाए हैं पहले आप first year को देखे first year में तीन column है, month, new shop और total shop, पहले महीने में चार shop है, इसलिए total shop कितनी है, चार, दूसरे महीने में चार लोग मिलकर सिर्फ एक व्यक्ति को sponsor करते हैं, यानि एक shop खुलती है, और दूसरे महीने में आपकी total shop कितनी हो गई, चार पुरानी, एक नहीं, कुल पांच, तीसरे महीन महीने में पांच लोग मिलके फिर एक व्यक्ति को sponsor करते हैं, और कुल shop हमारी हो जाती है, चोते महीने में छे लोग मिलकर सिर्फ दो shop खुलते हैं, और आपकी कुल shop हो जाती है, आठ, और पांचे महीने में आठ लोग मिलकर सिर्फ दो लोगों को sponsor करते हैं, जिसकी वज़ा से दो शौप खुलती है इसलिए कुल शौप हो जाती है दस अगर आप इसे increasing order में लेते चलें तो आप second year में जाईए और फिर third year में जाईए तो आप पाएंगे 36 महीने में आपकी कुल शौप हो जाती है 9860 और 37 महीने में आपकी कुल शौप हो जाती है कि अगर हमारे नीचे 10,000 पावर शौप का network खड़ा हो जाए तो हमारा कितना business होगा और उससे हमारी possible income क्या होगी उस पर नेजर मारते हैं income calculate करने से पहले मगर मैं एक बात यहां clear करना चाहता हूं मैंने एक assumption ली है कि आपका network 25% से grow कर रहा है यह performance person to person अलग-अलग हो सकती है किसी की growth इससे ज्यादा हो सकती है और किसी growth इससे कम हो सकती है यह आपकी personal capability पे depend करता है मेरा मकसद सिर्फ आपको एक calculation दिखाना है इस उधारन से मैं सिर्फ आपको business का potential समझाना चाहता हूं मैं यह assume करता हूं कि गरीश के network में तीन साल में 10,000 power shop खुल गई है क्या आप मुझे बता सकते हैं कि गरीश का network हर महीने कितने turnover कर रहा है अगर हर power shop हर महीने 10,000 रुपे का business करती है तो 10,000 into 10,000 कुल 10 करोड का business होता है अब अगर गरीश को इस turnover का सिर्फ आधा परसेंट भी commission मिलता है तो 10 करोड का आधा परसेंट होता है दोस्तो 5,000,000 रुपे यानि गरीश 5,000,000 रुपे महीना कमाएंगे मैं एक दूसरी assumption ले लेता हूं अगर हमारी ये 10,000 power shop average 5,000 रुपे का business कर रही है तो कितनी turnover होगी 10,000 into 5,000 लगब 5 करोड रुपे अगर गरीश को इस 5 करोड रुपे का आधा परतिशदी commission मिलता है तो गरीश की income होगी 5,000,000 रुपे मैं और conservative चला जाता हूं अगर ये 10,000 shop सिर्फ और सिर्फ यूजर है यानि कि सिर्फ अपने लिए 3,000 रुपे के प्रटक्थी करीटते हैं हार महीने तो भी ये 10,000 shop फुल 3 करोड रुपे का business करती है और अगर मैं 3 करोड का 10% commission calculate करूँ तो वो आता है 1,500,000 रुपे महीना दोस्तों अब आपकी power shop महीने का 10 करोड का business करेंगी पांच करोड का business करेंगी या 3 करोड का business करेंगी क्या आप बता सकते हैं किस बात में निर्भड करता है ये निर्भड करता है आपकी खुद की power shop हर महीने कितना business करती है क्योंकि आपकी power shop इन सब power shop की master copy है अगर आपकी power shop 5000 का business करेगी तो आपके entire network में जितनी भी power shop है वो उस्तन 5000 का business करेगी अगर आपकी power shop 5000 का business करेगी तो आपके network में जितनी भी power shop है वो 5000 का business करेगी इसलिए आपकी खुद की power shop का business सबसे ज़्यादा important है कभी मत भूलेगा कि आपकी power shop master copy है और हमारा business duplication का business है duplication का business है यह जो आधा पर्सेंट कमीशन मैंने लिया है यह मैंने एक औसत के हिसाब से आपको income की गढ़ना करके दिखाई है वास्त्विक income इससे बहुत अलग हो सकती है यह इससे कहीं ज्यादा यग कम हो सकती है वास्त्विक income क्या होगी और इतना इमितनस करके ज्यादा से ज्यादा कैसे कमाया जा सकता है इसके लिए आपको Galway Marketing Plan को अच्छे से समझना होगा जब आप उस Plan को अच्छे से विस्तार में समझेंगे तभी आप इस Plan के हिसाब से अपना लक्षे और तारिय योजना बना पाएंगे याद रखें अगर आपको आपके पावर शॉप के द्वारा की गई टर्नोवर पर अधिक से अधिक लाब चाहिए तो पहले बिद्दस प्लान को विस्तार से समझें हलाकि मोटे तोर पर ज़्यादा से ज़्यादा इंकम कमाने का क्या तरीका है वो मैं आपको बता सकता हूँ अगर आप सेम टर्नोवर पर ज़्यादा इंकम कमाना चाहते हैं तो उसके लिए एक फार्मूला याद रखें और वो फार्मूला है गो वाइट गो डीप यानि कि ज़्यादा से ज़्यादा डरेक्ट करें और उनको नीचे डेप्ट तक बढ़ाएं इसका मतलब है आप ज़्यादा डरेक्ट लेग खोलें और हर लेग को नेटवर्क बनाते वे डीप करें कम से कम छे लेग बनाएं और हर लेग को रॉयल प्रेजिडेंट बनाएं अगर आप ऐसा करेंगे तो सेम टर्नोवर पर ज़्यादा से ज़्यादा पैसा कमाएंगे इसके साथ मैं आज के इस सेशन को कंक्लूड करता हूँ मैं आपको बताना चाहता हूँ कि मैंने ये सेशन क्यों बनाया दोस्तों मैंने ये देखा है कि डारेक्ट सेलिंग बिद्नस को बहुत सारे लोग जॉइन करते हैं लेकिन वो इस बिद्नस को सीरियस नहीं लेते और जल्दी इसे छोड़ देते हैं और उसकी बहुत बड़ी वज़ा है विजन की कमे वो लोग इस बिद्नस को सीरियस ली नहीं लेते तोकि वो इस बिद्नस का पावर को समझे, क्योंकि जब आपका विजन बड़ा होगा, तभी आप इस business को एक serious business की तरह लेंगे, और मैं आप से यह कहता हूँ, अगर आप इस business को उतना ही serious लेंगे, जितना किसी दुनिया के दूसरे business को लिया जाता है, जहां आपके 20-25 लाग रुपे लगे होते हैं, और अगर आप उतने ही शिदत से इस business को करेंगे, यह business आपको वो फल दे सकता है, जो आपने wildest expectation में भी आपने नहीं सोचा होगा, जितने भी नए गैलवे distributor आए हैं, मैं आप सब की सफलता की कामना करता है, पर आप की सफलता और आप के बीच में अगर कोई खड़ा है, तो आप खुद खड़े हैं, जैसा कि मैंने शिरुवात में कहा था, इस business में सफलता के लिए आपको तीन चीज़ चाहिए, पहली चीज़ है faith, जब तक आपको इस business पर faith नहीं आएगा, आप इस business में काम्याब नहीं हो सकते, और faith के लिए आपको दो चीज़े करने हैं, training और अनुभव, 70% faith आपको training से आएगा, और 30% faith आपको अनुभव से आएगा, और दूसरी चीज़ है, इस business के लिए commitment, आपको कम से कम 3 साल के लिए ढाई से 3 घंटे इस business को देने हैं, रोज, बिना किसी चुटी के, और तीसरी चीज़ है, इस business में अगर आप काम्याब होना चाहते हैं, तो आपके पास एक खाब होना चाहिए, एक सपना होना चाहिए, अगर आप इस business में faith दिखाएंगे, अगर आप इस business में commitment दिखाएंगे, तो आपका सपना पूरा होने से कोई नहीं रोख सकता, इसके साथ मैं ये session खतम करता हूँ, धन्यवाद,